वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए पूर्ण केंद्रीय बजट मंगलवार को लोकसभा में पेश कर दिया गया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने सरकार का ग्यारहवां पूर्ण बजट पेश किया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अपने अंतरिम बजट भाषण के दौरान Taxation से जुड़ा कोई बड़ा बदलाव नहीं किया था, लेकिन इस बार उन्होंने कुछ अहम ऐलान किए हैं। वित्त मंत्री ने करीब चार करोड़ लोगों को टैक्स से जुड़े लाभ होने की बात कही है। इस बार अपने बजट भाषण में वित्त मंत्री ने कहा कि सरकार करों को सरल बनाने, करदाता सेवाओं में सुधार करने, कर निश्चितता प्रदान करने और मुकदमेबाजी कम करने के प्रयासों को जारी रखेगी। इस बार वित्त मंत्री ने नई कर प्रणाली में तीन से सात लाख रुपए तक पाँच परसेंट कर का प्रावधान किया है। वित्त मंत्री ने बजट भाषण में कहा कि तीन लाख रुपए तक की आमदनी पर करदाताओं को कोई टैक्स नहीं देना होगा। सात से दस लाख रुपए तक की आमदनी वालों के लिए दस प्रतिशत टैक्स का प्रावधान किया गया है। वित्त मंत्री के अनुसार नए ऐलानों से चार करोड़ लोगों को नई कर प्रणाली में सत्रह हजार पाँच सौ रुपए तक का लाभ होगा। वित्त मंत्री ने पेंशन भोगियों के लिए पारिवारिक पेंशन पर कटौती पंद्रह हजार रुपए से बढ़ाकर पच्चीस हजार रुपए कर दिया है। सरकार के इस फैसले से देश के वरिष्ठ नागरिकों को लाभ मिलेगा। अब आपको बताते हैं कितनी आमदनी वालों को कितना टैक्स देना होगा। तीन लाख रुपए तक शून्य, तीन लाख एक रुपए से सात लाख रुपए तक पांच प्रतिशत, सात लाख एक रुपए से दस लाख रुपए तक दस प्रतिशत, दस लाख रुपए से बारह लाख रुपए तक पंद्रह प्रतिशत, बारह लाख एक से पंद्रह लाख रुपए तक बीस प्रतिशत, पंद्रह लाख से ऊपर तीस प्रतिशत।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।